नमस्कार बच्चों, पिछली वीडियो में आपको मैंने सारे मेन मेन फार्मूले प्रूव करना सिखाया था। सिर्फ उतने ही फार्मूले बताए थे जिनका उपयोग करके आप आसानी से इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन बोर्ड परीक्षा में पूछा जाए उसको कर सको। किसी दिए गए त्रिकोणमितीय फलन का मुख्य मान निकालना, उस पर वर्क करना, इन सब चीजों पर हम लोग पिछले वीडियो में बात कर चुके हैं। आज मैं आपको ऐसे क्वेश्चन बताऊंगा जो अक्सर बोर्ड परीक्षा में पूछे जाते रहे हैं और उनको लगाने के बहुत ही सरल तरीके से। अगर आपने वीडियो पूरी देखी तो हमें उम्मीद है आपको हर क्वेश्चन समझ में आएगा और आप उसको लगाना सीख जाओगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है sine pi by two minus sine inverse minus two root three by two. इसकी वैल्यू आपको बतानी है। आपको मैंने एक फार्मूला पिछली वीडियो में सिखाया था कि साइन इनवर्स माइनस एक्स किसके बराबर होता है। तो ये साइन इनवर्स माइनस एक्स है, मैं इसकी जगह पे अगर उसकी वैल्यू रख दूं मेरी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। कैसे? मुझे पता करना है साइन में pi by two minus sine inverse minus का रूट थ्री बाई टू की वैल्यू बतानी है, इज इक्वल टू ये वैल्यू क्या होगी, साइन पाई बाई टू और माइनस साइन इनवर्स में माइनस एक्स जो है वो माइनस साइन इनवर्स एक्स हो जाता है, तो इसकी जगह पे आ जाएगा माइनस का sine inverse root three by two. यहां पे मैं रीजन लिख देता हूं कि sine inverse minus x is equal to minus का साइन इनवर्स एक्स। इस कुछ इस फार्मूले को मैं पिछले वीडियो में प्रूव भी करा चुका हूं। आगे जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो साइन पाई बाई टू, अब माइनस और माइनस मिलके हो जाएगा plus root three by two की मैं वैल्यू लिख देता हूं, तो साइन में root three by two sixty degree, sixty का मतलब हो गया पाई बाई थ्री की वैल्यू होता है। अब इसको आप सॉल्व करो तो sine ninety plus theta, sine ninety plus theta is equal to cos theta हो जाता है, यानी कि कॉस पाई बाई थ्री, और कॉस में पाई बाई थ्री की वैल्यू, पाई बाई थ्री का मतलब सिक्सटी डिग्री और कॉस में सिक्सटी डिग्री की वैल्यू वन बाई टू होती है। इसका मतलब इस फंक्शन की जो वैल्यू है वो वन बाई टू हो गई। ये रहा आपके सामने दूसरा question, sine inverse x plus sine inverse y is equal to pi by two है, तो आपको ये सिद्ध करना है। आपको दिया है इसने sine inverse x और plus sine inverse y is equal to pi by two. आपको मैं सिखा चुका हूं क्या कि साइन इनवर्स एक्स और plus cos inverse x is equal to pi by two होता है। मतलब अगर मुझे साइन इनवर्स इसमें से पता करना हो, यानी कि अगर मुझे इसमें से इस तरीके से साइन इनवर्स एक्स पता करना हो तो कॉस इनवर्स एक्स को दूसरी साइड में भेजा जा सकता है। तो आप इस क्वेश्चन में साइन वाई की जगह पे कॉस वाला फॉर्म लिख दीजिए, क्योंकि मुझे कॉस में प्रूव करना है। तो हमारे पास ये क्वेश्चन क्या रह जाएगा, साइन इनवर्स एक्स और साइन इनवर्स वाई की जगह पे मैं लिख सकता हूं pi by two minus cos inverse y और बराबर में तो पाई बाई टू है ही, पाई बाई टू और पाई बाई टू कट गया। इसको अगर दूसरी तरफ भेज दीजिए तो sine inverse x is equal to cos inverse y हो गया, और यही आपको प्रूव करना था। बहुत आसानी से इस चैप्टर के क्वेश्चन प्रूव होते हैं, बस आपको फार्मूले पता होने चाहिए। ये आपके सामने क्वेश्चन लिखा है, ये अक्सर चार नंबर में पूछा गया है, बदल बदल के, कभी कॉस में कभी साइन में, चाहे जिसमें पूछा जाए दोनों को लगाने का तरीका एक है। अगर कॉस में है तो कॉस मानेंगे, साइन में है तो साइन मानेंगे। ये पूरा क्वेश्चन कॉस में दिया है, मैं तुरंत इसमें मान लूंगा x is equal to cos theta. इसका मतलब ये हो गया अगर मुझे थीटा की जरूरत पड़ेगी तो ये कॉस इनवर्स एक्स हो जाएगा। अब इन दोनों में से मैं बड़ा वाला पार्ट ले लेता हूं, यानी कि आर एच एस वाला। तो आर एच एस मेरे पास है cos inverse four x cube और माइनस थ्री एक्स। इसमें आप वैल्यू पुट कर दो तो फोर एक्स की जगह पे कॉस थीटा रखना है, तो ये हो गया कॉस क्यूब थीटा और minus three cos theta is equal to cos inverse. ये फार्मूला होता है कॉस थ्री थीटा का। आप इलेवन से पढ़ के आए हो क्या कि cos three theta is equal to four cos cube theta और माइनस थ्री कॉस थीटा होता है। तो इस फार्मूले को अप्लाई कर दिया तो कॉस इनवर्स से कॉस कैंसिल हो गया, बचा three theta is equal to three और थीटा की जगह पे थीटा की वैल्यू रख दो, और यही आपको प्रूव करना था। ऐसा क्वेश्चन जरूर इस बार की परीक्षा में पूछा जाएगा, चाहे सीबीएसई बोर्ड हो या फिर यूपी बोर्ड, दोनों में आता है ऐसा क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा। चौथा क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है, इसको भी प्रूव करना है। अगर आप इसको देखोगे तो ध्यान से आपको मतलब आपको पता चल जाएगा कि टेन को मुझे कॉस में लाना है। मैंने आपको पिछली वीडियो में दो स्पेशल फार्मूले बताए, एक टेन से साइन बनाना और एक टेन से कॉस बनाना, और दोनों के लिए इंपॉर्टेंट पार्ट है कि एक्स की जगह पे टेन होना चाहिए। तो इस क्वेश्चन की शुरुआत यहीं से होती है। आप मान लीजिए theta is equal to Tan inverse under root x, इसका मतलब हो गया कि ये tan theta is equal to हो जाएगा अंडर रूट एक्स। तो जब रूट हटाओगे तो x is equal to हो जाता है टेन स्क्वायर थीटा। तब आपको इसका आर एच एस ले लेना है। आर एच एस मेरे पास है one by two cos inverse और यहां पे है one minus x upon one plus x. इसकी जगह पे वैल्यू रखो तो one by two cos inverse one minus यहां पे टेन स्क्वायर थीटा और यहां पे one plus tan square theta आ जाएगा। क्लास इलेवेंथ वाला फार्मूला अप्लाई कर दो, ये होता है कॉस टू थीटा का। मैं इधर लिख देता हूं कि cos two theta is equal to one minus tan square theta upon one plus tan square theta. इस फार्मूले से कॉस से इनवर्स कैंसिल हो गया तो ये बचा one by two into two theta. ये टू और टू कैंसिल होकर के केवल थीटा बचा। अब थीटा की जगह पे जो थीटा की वैल्यू है उसको रख दीजिए टेन इनवर्स रूट एक्स, और यही आपको प्रूव करना था। कई बार प्रूव करने के अलावा वैल्यू निकालने के भी क्वेश्चन आते हैं, ऐसे एग्जाम्पल भी हम लोग देख लेते हैं। ये आपके सामने पांचवा क्वेश्चन लिखा है, tan inverse two x plus tan inverse three x is equal to pi by four. इसको सॉल्व करना है, यानी इसमें से एक्स की वैल्यू निकालना है। अगर इसमें मैं tan inverse x plus tan inverse y का फार्मूला लगाऊं तो x की जगह पे है टू एक्स और y की जगह पे है three x upon one minus x into y, यानी कि two x into three x is equal to pi by four है। इस टेन को अगर उधर भेजो तो ये बचेगा थ्री और टू, फाइव एक्स और one minus six x square is equal to tan pi by four, और टेन में फोर्टी फाइव की वैल्यू वन होती है। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो one minus six x square is equal to five x आ जाएगा। इन दोनों को उठा के उधर लेके चले जाओ तो six x square plus five x और minus one is equal to zero. अब ये एक द्विघात समीकरण बन गया, तो इसका गुणनखंड करिए, छह कम छः, छः में से एक निकल गया, पांच हुआ, यानी कि छः एक्स स्क्वायर प्लस छः x minus x minus one is equal to zero. इसमें से छः एक्स कॉमन हो जाएगा तो एक्स प्लस वन, यहां से माइनस वन कॉमन हो जाएगा तो x plus one is equal to zero. अब इसमें से एक्स प्लस वन कॉमन ले लीजिए तो छः x minus one is equal to zero. अब दो टुकड़े बने तो एक बार ये जीरो के बराबर होगा और एक बार ये जीरो के बराबर होगा। तो चलिए मैं कर लेता हूं, x प्लस वन बराबर जीरो या फिर छः एक्स माइनस वन बराबर जीरो, तो x बराबर माइनस वन आ जाएगा और या फिर यहां से x बराबर वन अपॉन सिक्स आ जाएगा। अब यहां पे दो आंसर निकले, इसमें अगर मैं x की वैल्यू माइनस वन लूं तो ये भी निगेटिव आएगा और ये भी निगेटिव आएगा, बट इधर पॉजिटिव दिया हुआ है, मतलब ये चूंकि x बराबर माइनस वन समीकरण को संतुष्ट नहीं करता है, अतः x बराबर एक बटे छह इस समीकरण का हल हो जाएगा। छठा क्वेश्चन देखिए, सिद्ध करना है साइन इनवर्स तीन बटे पांच प्लस टेन इनवर्स तीन बटे पांच बराबर टेन इनवर्स सत्ताईस बटे ग्यारह। तो इसका जो लेफ्ट हैंड साइड है ये है साइन इनवर्स तीन बटे पांच और प्लस टेन इनवर्स तीन बटे पांच। आपको फार्मूला जो पता है उसमें दोनों टेन होने चाहिए, बट यहां एक साइन है और एक टेन है। तो मैंने आपको तरीका क्या अभी पिछली वीडियो में सिखाया था, आप तुरंत एक छोटा सा ट्रायंगल बनाओ, ये थीटा हो गया। अब मुझे साइन को टेन बना लेना है, तो साइन होता है लंब बटे कर्ण, तो लंब की वैल्यू तीन हो गई और कर्ण की वैल्यू पांच हो गई, तो मुझे आधार पता चल जाएगा पाइथागोरस प्रमेय से, पांच पचे पच्चीस माइनस नौ सोलह, यानी कि चार हो गया इसका आधार। तो अब मैं इसको जब टेन में बदलूंगा तो मैं इसकी जगह पे लिखूंगा टेन इनवर्स, ये होता है लंब बटे आधार, तो लंब की वैल्यू तीन है और आधार की वैल्यू चार है, और दूसरा तो मेरे पास टेन में है ही तीन बटे पांच, लेकिन इसको मैं यहां पे लिख दूंगा चूंकि साइन इनवर्स तीन बटे पांच बराबर टेन इनवर्स तीन बटे चार। ये लाइन लिखनी जरूरी है, क्यों? क्योंकि एग्जामिनर इसको नहीं समझेगा, ये आपका एक तरीके से रफ वर्क है, ये यहां ना भी करो तो काम चल जाएगा, लेकिन ये लाइन लिखनी जरूरी है ताकि जब आप साइन को डायरेक्ट टेन लिखो तो उसके पास बेस होना चाहिए कि आपने कहीं से छाप के नहीं लिखा है, सॉल्व करके लिखा है। अब ये tan inverse x plus y का फार्मूला बन गया, तो जब सॉल्व करोगे तो tan inverse x plus y और अपॉन में वन माइनस एक्स और इंटू वाई, सॉल्व कर दो इसको, तो ये हो जाएगा टेन इनवर्स, ये हो गया पांच तिया पंद्रह और प्लस चार तिया बारह बटे बीस, और यहां पे आएगा बीस माइनस नौ और बटे बीस, ये बीस और ये बीस कैंसिल हो गया, ये बचेगा टेन इनवर्स पंद्रह बारह सत्ताईस और बीस में से नौ निकल गया ग्यारह, और यही हमारा आर एच एस है। बहुत आसानी से इसके सारे क्वेश्चन लगाए जा सकते हैं, बस शर्त आपको कन्वर्जन टेबल पता हो कैसे हम बदलते हैं, आपको फार्मूले पता हो कैसे निकालते हैं, बस सारी प्रॉब्लम आपकी खत्म। ये आपके सामने एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, ये वैल्यू दी हुई है और ये प्रूव करनी है। मुझे कोई फार्मूले की जरूरत नहीं है, मैं सीधे इलेवेंथ के फार्मूले के अकॉर्डिंग क्वेश्चन लगा लूंगा। कैसे? यहां पे दो वैल्यू दी हुई हैं, तुरंत आप मान लीजिए, माना a is equal to cos inverse x by a और तथा b is equal to cos inverse y by b। इसका मतलब हो गया कि cos a is equal to x by a हो गया और cos b is equal to y by b हो गया। परंतु आपको पहले से पता है cos में a प्लस बी की वैल्यू क्या होती है, cos a cos b minus sin a sin b। अब अगर इस cos को उधर भेज दीजिए तो ये बन जाएगा a plus b is equal to cos inverse। अब cos a cos b, cos a का मान हमें पता है x बाई a और इंटू cos b का मान पता है y बाई b और माइनस sin a को मैं cos में चेंज करके लिख सकता हूं वन माइनस cos स्क्वायर a और sin b को मैं लिख सकता हूं one minus cos square b। A की जगह पे मेरे पास वैल्यू है cos inverse x by a, b की जगह पे वैल्यू है cos inverse y by b is equal to cos inverse, ये हो गया x y upon a b और माइनस यहां पे आएगा वन माइनस कॉस ए की जगह पे मैं उसकी वैल्यू रख देता हूं x square by a square और इसमें मैं कॉस बी की जगह पे उसकी वैल्यू रख देता हूं y square by b square. आपको पता है इन दोनों की जगह पे थीटा दिया हुआ है, तो यहां पे मैं थीटा लिख लेता हूं। तो ये मेरे पास हो गया cos inverse x y upon a b और माइनस, अगर ये दोनों रूट में हैं इनको मल्टीप्लाई किया जाए तो वन से वन का मल्टीप्लाई वन होगा, फिर वन से वाई स्क्वायर का करोगे तो y square by b square, x वाले से करोगे तो minus x square by a square और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा x square and y square upon a square b square. इस कॉस को इस डायरेक्शन में भेज दीजिए तो ये बन गया cos theta is equal to x y upon a b और minus under root one minus y square upon b square minus x square upon a square plus x square y square upon a square b square. ये वैल्यू रूट में है और ये दोनों बिना रूट में है, तो रूट को मैं अलग ले लूं और बाकी को दूसरी डायरेक्शन में भेज दूं। तो जब रूट वाला इधर आ जाएगा तो ये मेरे पास हो जाएगा कुछ इस तरीके से one minus y square upon B square minus x square upon a square plus x square y square upon a square b square is equal to, इधर मेरे पास x y upon a b था और इस कॉस थीटा को इधर ले आऊंगा तो ये माइनस का कॉस थीटा हो जाएगा। इसका रूट हटाने के लिए दोनों साइड में वर्ग कर दो, मैं इधर लिख देता हूं दोनों ओर वर्ग करने पर, तो जब दोनों तरफ वर्ग करोगे तो इधर से वर्ग करने पर इसका रूट हट जाएगा, तो ये बचेगा one minus y square by b square minus x square by a square plus x square y square by a square b square और इज इक्वल टू, अब इसका जब वर्ग करोगे तो ये a minus b whole square लिखा है, तो ए स्क्वायर का मतलब पहला टर्म यानी x square y square upon a square b square minus two a b, तो टू ए बी का मतलब हो गया two x y upon a b और कॉस थीटा और plus b square, b square का मतलब हो गया कॉस स्क्वायर थीटा। ये वैल्यू और ये वैल्यू कट गया, कॉस को इधर ले आओ बाकी सब उधर लेके चले जाओ, तो जब कॉस को इधर लाओगे तो ये हो गया one minus cos square theta, और इन दोनों को जब उधर भेजोगे तो ये बनेगा x square by a square plus y square by b square minus two x y by a b और कॉस थीटा। इसकी वैल्यू साइन स्क्वायर थीटा होती है, तो ये बचा आपके पास x square by a square plus y square by b square minus two x y by a b cos theta और is equal to sine square theta. यही हमें प्रूव करना था। तो यहां पे देखिए फार्मूला वही लगा, लेकिन अगर आप इस फार्मूले को डायरेक्ट लगा दोगे तो पॉसिबल है एनसीईआरटी पढ़ाने वाला टीचर काट दे, क्योंकि एनसीईआरटी में इस फार्मूले का कहीं पर भी जिक्र नहीं किया गया है, ना यूज किया गया है। लेकिन हाँ, कोई भी फार्मूला आप वेरीफाई करते हुए यानी कि उसको सॉल्व करते हुए, यहां पे मैंने ये क्यों किया ये मैंने करके दिखाया है। ऐसा करोगे तो कोई फार्मूला कटेगा भी नहीं और कहीं पे प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये आपके सामने क्वेश्चन लिखा है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार बोर्ड एग्जाम में छह नंबर में पूछा गया है, यूपी बोर्ड में तो ये आठ नंबर तक में पूछा जा सकता है। लगाने का तरीका बहुत आसान है, शुरुआत यहीं से होगी जो सब में मैं करता रहा हूं, यानी मानने वाला। मैं मान लेता हूं कि cos inverse x is equal to a तथा cos inverse y is equal to b। इसका मतलब हो गया x is equal to cos a और y is equal to हो गया cos b। आपको पता है कि cos में a plus b की वैल्यू होती है cos a cos b माइनस साइन ए और साइन बी। इसका मतलब a plus b is equal to, अगर कॉस को दूसरी तरफ भेज दो तो कॉस इनवर्स यहां पे वैल्यू रखो, ये एक्स वाई हो जाएगा और साइन की जगह पे मैं वन माइनस एक्स स्क्वायर और यहां पे वन माइनस वाई स्क्वायर लिख सकता हूं। साइन ए का मतलब हुआ under root one minus cos square A, A की जगह मैंने एक्स रख दिया। साइन बी का मतलब हुआ under root one minus sine square B, मैंने रख दिया y। Reason sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है, इस फार्मूले को यूज करते हुए। अब ए और बी की अगर वैल्यू डाल दो तो ये बन गया cos inverse x cos inverse y is equal to cos inverse x y minus under root one minus x square under root one minus y square. तो ये वैल्यू मैं क्वेश्चन में डाल सकता हूं। तब इस क्वेश्चन में अगर इस वैल्यू को डाल दिया जाए तो मेरे पास बनेगा cos inverse x y minus under root one minus x square under root one minus y square और plus cos inverse z is equal to pi. इस वैल्यू को दूसरी तरफ ट्रांसफर करो तो ये बन गया cos inverse x y minus under root one minus x square under root one minus y square is equal to pi minus cos inverse z. आपको फार्मूला पढ़ा चुका हूं कि pi minus cos inverse x is equal to होता है कॉस इनवर्स माइनस जेड। मैं यहां पे लिख देता हूं कॉस इनवर्स में minus x is equal to pi minus cos inverse x. पहली वीडियो में मैं इसको प्रूव भी करा चुका हूं। यहां भी कॉस इनवर्स, यहां भी कॉस इनवर्स कैंसिल हो गया, तो बचा मेरे पास x y minus under root one minus x square under root one minus y square और इधर से बचेगा माइनस जेड। जेड को एक्स वाई की तरफ ले आओ तो एक्स वाई प्लस जेड हो जाएगा, इसको दूसरी तरफ भेज दो तो ये बन गया under root one minus x square under root one minus y square. दोनों साइड में अगर स्क्वायर कर दो वर्ग करने पर तो मैं स्क्वायर रूट हटा सकता हूं, तो ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर बनेगा, a square plus b square plus two a b is equal to, अब यहां पर भी वर्ग किया गया है तो वर्ग करने पर रूट हट जाता है, वन माइनस एक्स स्क्वायर एक ब्रैकेट में और वन माइनस वाई स्क्वायर दूसरे ब्रैकेट में। सॉल्व करो, x square y square plus z square plus two x y z, bracket open करो तो वन से जब गुणा करोगे तो one minus x square, y से करोगे तो minus y square plus x square y square, ये और ये कट गया, इन दोनों निगेटिव वालों को इधर ले आओ तो ये बन जाएगा x square plus y square और प्लस टू एक्स वाई जेड, पहले से था इज इक्वल टू वन, और यही आपको प्रूव करना था। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बस खाली आपको सॉल्व करना है। और ये छह नंबर बुरे भी नहीं है, थोड़ा सा कोशिश करोगे आसानी से निकाल सकते हो। ये हमारे पास एक क्वेश्चन और लिखा है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूपी बोर्ड में तो बहुत बार पूछा गया है, दो तीन बार सीबीएसई में भी पूछा गया है। आपको दिया गया है tan inverse x plus tan inverse y plus tan inverse z is equal to pi. मुझे tan inverse x plus y का फार्मूला पता है तो मैं z को उधर भेज देता हूं और इसमें फार्मूला लगा दूंगा, तो ये मेरे पास हो जाएगा tan inverse x plus y upon one minus x y, और इधर हो जाएगा pi minus tan inverse z। इस टेन को भी अगर उधर भेज दिया जाए तो ये हो जाएगा x plus y upon one minus x y is equal to tan pi minus tan inverse z. Pi minus theta second quadrant हुआ और सेकंड में टेन नेगेटिव आता है, तो ये जो वैल्यू बचेगी वो बचेगी माइनस का टेन और थीटा यानी कि टेन इनवर्स जेड। तो टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा, तो ये बचेगा x plus y upon one minus x y is equal to minus z. Cross multiply करो, x plus y is equal to minus z and plus x y z. Z को भी इधर भेज दो तो x plus y plus z is equal to x y z, और यही मुझे प्रूव करना था। ये मेरे पास एक प्रूव करने वाला क्वेश्चन और भी है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार बोर्ड में पूछा गया है, कुछ नहीं इस क्वेश्चन में, लेकिन बच्चों से अक्सर गलती हो जाती है। एलएचएस मेरे पास दिया हुआ है cot inverse A B plus one upon A minus B plus cot inverse B C plus one upon B minus C और plus cot inverse C A plus one upon C minus A. बच्चे क्या करते हैं, इसके लिए फार्मूला बनाने की कोशिश करते हैं। मुझे कोई फार्मूला नहीं बनाना, मुझको पता है कि cot inverse x is equal to tan inverse one upon x होता है, तो मैं इस फार्मूले को अगर अप्लाई कर दूं तो ये बन जाएगा tan inverse a minus b upon one plus a b, यानी उल्टा हो जाएगा। यहां पर भी tan inverse b minus c upon one plus b c हो जाएगा और यहां पर भी c minus a upon one plus c a हो जाएगा। अब ये टेन इन फार्मूला लिखा हुआ है tan inverse a minus tan inverse b का, आप चेक कर लीजिए, मिला लीजिए tan inverse x minus tan inverse y से। इसी तरीके से यहां पर भी फार्मूला लिखा है और यहां पर भी फार्मूला वही लिखा हुआ है, tan inverse C minus tan inverse A का। और ये देखो सारे प्लस माइनस कट के जीरो आ गए और यही आपको प्रूव करना था। बहुत आसान सा चैप्टर है। उम्मीद है ये वीडियो आपको समझ में आई होगी। अगर वीडियो समझ में आई है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। बहुत जल्दी किसी नए टॉपिक और नए वीडियो पर फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार और आप देखते रहिए Mathematics Gyan.